All that scratching is making me itch.
Hello guys, welcome back to my channel. आज का जो व्लॉग है, आज का जो व्लॉग का टॉपिक है वो है पाइल्स यानी बवासीर, जो <laughs> बहुत ही पेनफुल डिसीज़ होता है और बहुत ज़्यादा पेन होता है इसमें। अ, मतलब नॉर्मली लोगों को जो अ, अच्छा खाते नहीं हैं, जंक फूड लेते हैं, रेगुलर डाइट नहीं करते हैं, एक्सरसाइज नहीं करते हैं, तो उन चीज़ों से पाइल्स हो सकता है। ज़्यादा तेज़ मिर्च मसाला खाते हैं, पानी का कंजम्पशन कम होता है, जो वाटर इनटेक है आपका वो कम होता है, उसकी वजह से भी हो जाता है। ओवरऑल ये है कि कॉन्स्टिपेशन, एसिडिटी और इनडाइजेशन की वजह से पाइल्स होता है। पाइल्स जो होता है बहुत पेनफुल होता है, उसमें ब्लीडिंग होती है। जब आप फ्रेश होने जाते हैं तो आपका एनल रीजन ब्लड से भर जाता है, उसमें अलग-अलग मस्से होते हैं जिसकी वजह से आप जब उस पर प्रेशर लगाते हैं तो वो मस्से फूट के ब्लीडिंग होती है। पाइल्स की जो ब्लीडिंग होती है वो एकदम प्रेशर से आती है, बाकी जो ड्रॉप करके आता है वो फिशर होता है। इसमें डिफरेंस है पाइल्स और फिशर में, दोनों में ब्लीडिंग होता है, पर इनकी कॉज अलग है, इनकी दवाइयाँ अलग हैं। तो ये चीज़ मैं आपको बताऊंगा कि पाइल्स और फिशर में क्या अंतर है। पर आज का जो टॉपिक है वो पाइल्स के ऊपर है, तो आज हम पाइल्स का क्योर बताएंगे। आप ओबीज़ हैं यानी थूंद वाले हैं, जिनका पेटी जिसे अपन कहते हैं वो हैं, तो उनको पाइल्स होने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं क्योंकि उनका रेगुलर एक्सरसाइज नहीं होता है, ओवर ईटिंग ज़्यादा होती है, ओवर ईटिंग की वजह से भी पाइल्स होता है। तो दोस्तों इसमें सबसे पहला जो दवाई है वो है अभयारिष्ट। अभयारिष्ट ये एक बड़ी हर होती है, हर जिसे हम कहते हैं, आयुर्वेदिक में हरडे होता है। एक ये हरडे का सबसे बड़ा रूप होता है अभया जिसे हम कहते हैं, बहुत स्ट्रॉन्ग रहता है और बहुत ही अच्छा है आपके डाइजेशन सिस्टम के लिए, तो वो आपको लेना है, अभयारिष्ट लेना है। दूसरा है उशीरासव। उशीरासव भी अच्छा काम करता है, ये बेसिकली पाइल्स के लिए बनता है, इंडाइजेशन, कॉन्स्टिपेशन और गैस को ये समाप्त करता है। सेम अभयारिष्ट का भी है, पर उशीरासव के कुछ पार्टिकल्स ऐसे होते हैं उशीरासव में जो आपके ओवरऑल रिकवरी के लिए काम आते हैं। तो अभयारिष्ट और उशीरासव लेना है। साथ में इसके साथ आपको लेना है गिलो सत्व। जो गिलो आती है, जिसे हम नीम गिलो भी कहते हैं, गुड़बेल भी कहते हैं, गुड़ूची भी कहते हैं, इसका सत्व बनता है यानी एक्सट्रैक्ट बनता है। ये पाउडर फॉर्म में आता है। इसको लेना आपको एक 10 ग्राम की पैकिंग आती है इसकी, ये पिक में आपको दिख रहा होगा, ये 10 ग्राम की पैकिंग आती है, इसको आपको लेना है। तीन चीज़ें आपके पास हो गई हैं। सुबह खाली पेट आपको गिलो सत्व लेना है शहद या दूध से, आधी चम्मच आप गिलो सत्व लीजिए, उसमें 2 चम्मच शहद मिलाना है सुबह खाली पेट फ्रेश होने के बाद।
आधी चम्मच गिलोसत्व, दो चम्मच शहद, अच्छे से मिक्स करना है आपको, उंगली से करना आप, स्पून से नहीं होगा वो, उंगली से आपको करना पड़ेगा। उंगली से अच्छे से स्पून करके और उसको चाटना है, मतलब अच्छे से सलाइवा में मिक्स होके आपके पेट के अंदर जाना चाहिए। सुबह खाली पेट सबसे पहले आपको ये करना है। इससे क्या होगा, आपका जो जलन है, आपकी जो ब्लीडिंग है, जो मस्सा है, उसमें आराम मिलेगा, ब्लीडिंग नहीं होगा, ठंडक पहुंचेगी आपकी बॉडी को, इंडाइजेशन नहीं होगा, कॉन्स्टिपेशन नहीं होगा और जो स्टूल है वो आराम से निकल जाएगा। उसके बाद जो दो सिरप मैंने आपको बताए हैं, अभयारिष्ट और उशीरासव, ये दोनों आपको लेना है खाना खाने के बाद ट्वाइस अ डे, बराबर मात्रा में मिला के एक कप ले लीजिएगा, उसमें दो ढक्कन अभयारिष्ट के और दो ढक्कन उशीरासव के डालिएगा, उतने ही चार ढक्कन आपको पानी डालना है। दोनों को अच्छे से मिला के दोनों टाइम लेना है, सुबह खाना खाने के बाद, रात को खाना खाने के बाद। सिर्फ ये तीन चीज़ें करना है आपको पाइल्स के लिए। बहुत ही आसान है, किसी भी ब्रांड का लीजिए, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। आयुर्वेदिक जो medicine होती है उनका एक बेस होता है, अगर वो बेस कंपनी नहीं डालती है तो वो दवाई सक्सेस नहीं होती है। तो आप किसी भी कंपनी का लीजिए, अभयारिष्ट लीजिए, उशीरासव लीजिए, गिलोसत्व लीजिए, ये तीनों चीज़ें पाइल्स में बहुत अच्छा काम करेंगी, आपको बहुत अच्छा रिलीफ मिलेगा। हम खुद पाइल्स का दवाई बनाते हैं, अगर आप उसमें इंटरेस्टेड है लेने के लिए तो आप नीचे मैं डिस्क्रिप्शन में नंबर दे दूंगा, आप उसमें मेरे को व्हाट्सएप करिए, सप्लाई आपके घर तक हो जाएगा। अभी ओवरऑल शिपमेंट चालू है, लॉकडाउन की वजह से हमारा बंद था, पर ओवरऑल शिपमेंट अभी चालू है। Hope you guys like this video. आगे और भी वीडियोस हैं, बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियोस हैं। आपको किसी भी क्योर के बारे में जानना है तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं, उस चीज़ का मैं आपको वीडियो बना के क्योर बताऊंगा। और ये बहुत ही ज़्यादा सक्सेसफुल हैं गाइस मेरे जो क्योर्स हैं, क्योंकि ये पहले से ही प्रैक्टिकल कर चुके होते हैं। तो make sure please subscribe my channel. तब तक के लिए।